नमस्कार दोस्तों, tpa insights में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे good health TPA के बारे में। good health TPA की जो पॉलिसी होती है उसके अंदर कैसे हम अपना क्लेम का प्रोसेस कर सकते हैं, यानी कि कैसे हम उस पॉलिसी से cashless क्लेम ले सकते हैं या फिर reimbursement claim के अंदर कैसे हम अपने बिल रिम्बर्स कर सकते हैं। आज की वीडियो में दोनों प्रोसेस डिटेल में आप लोगों को बताने वाला हूँ, तो वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहे। चैनल पर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। good health TPA की जो पॉलिसी होती है वो दो टाइप की होती है, एक होती है इंडिविजुअल पॉलिसी, एक होती है कॉर्पोरेट पॉलिसी। इंडिविजुअल पॉलिसी का मतलब होता है वो पॉलिसी जो हम अपनी मर्जी से परचेज करते हैं, जिसके लिमिट हम अपनी मर्जी से तय करते हैं और उसका प्रीमियम भी हम इस हिसाब से डिसाइड करते हैं कि उस प्रीमियम के अंदर हमारी फैमिली की जो ज़रूरतें हैं वो पूरी हो सके, तो उस पॉलिसी को इंडिविजुअल पॉलिसी बोलते हैं। कॉर्पोरेट पॉलिसी का मतलब होता है कि अगर हम किसी प्राइवेट संस्था में काम कर रहे हैं या किसी कॉर्पोरेट के अंदर काम कर रहे हैं तो वो कॉर्पोरेट वाले जो हैं, यानी कि जो कंपनी का एम्प्लॉयर है या प्राइवेट संस्था का जो मालिक है, वो अपने एम्प्लॉय का और एम्प्लॉय की फैमिली का एक health insurance कराता है, यानी कि एक health insurance की पॉलिसी उनको प्रोवाइड करता है ताकि वो अपना इलाज करा सके कोई मेडिकल इमरजेंसी आने के टाइम पे। तो कॉर्पोरेट पॉलिसी की जो लिमिट होती है या जो उसके रूल रेगुलेशन होते हैं या उसकी जो टर्म एंड कंडीशंस होती है वो सारा कुछ कॉर्पोरेट वाले डिसाइड करते हैं, यानी कि जो प्राइवेट संस्था का जो मालिक होता है, ओनर होता है, वही डिसाइड करता है कि हमें अपने एम्प्लॉय को कितनी लिमिट तक की पॉलिसी देनी है और उसमें क्या क्या चीज़ें कवर करनी है क्या नहीं करनी है। कॉर्पोरेट पॉलिसी और इंडिविजुअल पॉलिसी दोनों की टर्म एंड कंडीशन अलग अलग होती है। इंडिविजुअल पॉलिसी के अंदर वन मंथ का वेटिंग पीरियड होता है उसको इस्तेमाल करने का, यानी कि जिस दिन आप लोगों ने पॉलिसी परचेज की है उसके एक महीने बाद ही आप उस कार्ड का या अपनी पॉलिसी का इस्तेमाल कर सकते हो अपना ट्रीटमेंट कराने में। दूसरा होता है कॉर्पोरेट पॉलिसी। कॉर्पोरेट पॉलिसी में क्या होता है कि पहले दिन से ही आप लोग उसका इस्तेमाल करना स्टार्ट कर सकते हो जिस दिन आपके डॉक्यूमेंट्स बन के आ जाते हैं। ऐसे ही इंडिविजुअल पॉलिसी के अंदर बहुत सारी टर्म्स इस टाइप की होती है, जैसे वेटिंग पीरियड हो गया सर्जरी को लेके, दो दो साल के बाद ही उसके अंदर आपकी सर्जरी कवर हो पाएगी, तीन साल के बाद कुछ और बीमारियां कवर हो पाएगी और चार से पाँच साल के बाद कुछ और बीमारियां कवर होती चली जाएगी। तो इंडिविजुअल पॉलिसी जितनी पुरानी होती जाएगी उतनी ही उसके अंदर सुविधाएं ऐड होती चली जाएगी। लेकिन कॉर्पोरेट पॉलिसी के अंदर ऐसा नहीं है। कॉर्पोरेट पॉलिसी को हम पहले दिन से इस्तेमाल कर सकते हैं, एक तो ये चीज़ें क्लियर है। दूसरा, उसके अंदर प्रेगनेंसी का भी कवर होता है और प्रेगनेंसी के टाइम पे न्यू बॉर्न बेबी जो जन्म लेता है उसका भी पहले दिन से खर्चा कवर होता है बहुत सारी पॉलिसी के अंदर।
लेकिन वो कॉर्पोरेट पॉलिसी के अंदर ही होगा और उसको ग्रुप पॉलिसी भी बोलते हैं कॉर्पोरेट पॉलिसी को। ऐसे ही उसके अंदर जैसे सर्जरी होता है वो भी फर्स्ट डे से ही कवर होती है, यानी कि कुछ बड़ी सर्जरी जो होती है उन पे वेटिंग पीरियड होता है। लेकिन ज़्यादातर पॉलिसी के अंदर देखा गया है कॉर्पोरेट पॉलिसी के अंदर कि उसकी लिमिट बहुत कम होती है, वो लिमिटेड ही उसका अमाउंट होता है, जिसका ज़्यादा बड़ी बीमारी के लिए इलाज कराना बड़ा दिक्कत वाली चीज़ होती है। जो कॉर्पोरेट के एम्प्लॉय होते हैं उनको इस बारे में भली भांति जानकारी होती है। तो ये दोनों में डिफरेंस होता है इंडिविजुअल पॉलिसी में और कॉर्पोरेट पॉलिसी के अंदर। अब हमें अपना इलाज कराने के लिए हमें ये पता होना चाहिए कि हमारा जो good health T P A का कार्ड है या पॉलिसी है वो किस हॉस्पिटल में चल पाएगी या किस हॉस्पिटल में अप्लीकेबल है। उसके लिए हमें good health T P A की वेबसाइट पे जाना है और वहाँ पे जाके नेटवर्क हॉस्पिटल की लिस्ट को ढूंढना है। अगर हम किसी नेटवर्क हॉस्पिटल में जाके इलाज कराएंगे तो वहाँ हमें cashless इलाज मिलेगा, और अगर हम किसी नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल में जाके इलाज कराएंगे तो वहाँ हमें अपने बिल रिम्बर्स करने होंगे, क्योंकि वहाँ पे पहले पेमेंट जमा करानी पड़ेगी नॉन नेटवर्क होने की वजह से। नेटवर्क लिस्ट का मतलब होता है, नेटवर्क हॉस्पिटल का मतलब होता है वो हॉस्पिटल जो good health T P A से जुड़ा हुआ है उसको नेटवर्क हॉस्पिटल बोलते हैं, और वो हॉस्पिटल जो good health T P A से जुड़ा हुआ नहीं है उसको नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल बोलते हैं। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप लोगों को जब भी अपना इलाज कराना हो तो आप लोगों को पहले से पता होना चाहिए कि कौन कौन से hospital good health T P A से जुड़े हुए हैं। आपको उसी हॉस्पिटल में जाना है जहां पे आप लोगों को cashless इलाज मिल सके, यानी कि कोई पेमेंट ना देनी पड़े। cashless क्लेम के लिए आप लोगों को हॉस्पिटल में जाना है और हॉस्पिटल में जाके डॉक्टर के ओ पी डी में अपने आप को दिखाना है, यानी कि जो मरीज है उसको चेकअप कराना है। अगर डॉक्टर को लगता है कि पेशेंट को तकलीफ ज़्यादा है तो वो एडमिट होने के लिए आप लोगों को बोलेंगे। उस टाइम आपको एडमिट होना है और उनको बताना है कि हमारे पास good health T P A का कार्ड है, तो वो बोलेंगे कि एक बार T P A में आप जाके अपना कार्ड चेक करा लीजिए। ये कार्ड जो होता है एडमिट केस में ही चलता है, चौबीस घंटे मिनिमम आप लोगों को एडमिट होना पड़ेगा, जो पॉलिसी की टर्म्स बोलती है। उसके अलावा अगर आप लोगों ने ओ पी डी से रिलेटेड कोई प्लान ले रखा है तो उसके अंदर भी आप लोगों के ओ पी डी के बिल कवर हो जाएंगे, लेकिन वो रिम्बर्स करने पड़ेंगे। cashless इलाज के लिए मिनिमम चौबीस घंटे आपको हॉस्पिटल रहना ही होगा, तभी आप लोगों को फ्री इलाज मिल पाएगा। ये आप लोगों को दिमाग से निकाल देना है कि आपके पास कार्ड है तो आप लोगों का फ्री इलाज हो जाएगा, वो सिर्फ एडमिट केस में ही आपका कार्ड चल पाएगा। डॉक्टर से मिलने के बाद और T P A की टीम से मिलने के बाद वहाँ पे आप लोगों को अपने good health T P A के डॉक्यूमेंट्स चेक कराने हैं, जो T P A की टीम होती है हॉस्पिटल के अंदर, वो डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करेंगे, आप लोगों से I D लेंगे, जैसे आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया पेशेंट का, और वो cashless क्लेम का प्रोसेस शुरू कर देंगे। आप लोगों से एक फॉर्म साइन कराएंगे, उस फॉर्म को प्री ऑथराइजेशन फॉर्म बोलते हैं, और उस फॉर्म के अंदर आपकी बीमारी की डिटेल फिल करेंगे वो लोग, डॉक्टर से भराएंगे या खुद भरेंगे। वो फिल करने के बाद उसके अंदर आपकी बीमारी में कितना खर्चा लगेगा, कितने दिन तक वो हॉस्पिटल में रखेंगे, वो उसके अंदर एस्टिमेट अमाउंट भरेंगे। जब उस फॉर्म को भर के इंश्योरेंस कंपनी यानी कि good health T P A वालों के पास भेज दिया जाएगा तो वो चार घंटे से आठ घंटे के अंदर अंदर आप लोगों का इनिशियल अप्रूवल दे देंगे, यानी कि डॉक्यूमेंट्स और आपकी तकलीफ़ उनको जेन्युइन लगेगी तो वो अप्रूवल दे देंगे। जो शुरुआती अप्रूवल आता है उसको इनिशियल अप्रूवल बोलते हैं। उसके अंदर वो लमसम अमाउंट पास करके भेजेंगे। अगर उसके अंदर कोई डिडक्शन होके आती है तो आप लोगों को घबराना नहीं है, क्योंकि वो जो पैसा कट के आता है वो फाइनल के ऊपर पास हो जाएगा। क्योंकि फाइनल के टाइम पे एक बार दोबारा से रिक्वेस्ट भेजी जाती है इंश्योरेंस कंपनी के पास, यानी कि good health T P A के पास। तो वहाँ पे वो आप लोगों के फाइनल बिल को चेक करते हैं। फाइनल बिल के अंदर रूम रेंट से लेके मेडिसिन का, लैब टेस्ट का सभी खर्चे उसके अंदर मेंशन होते हैं। वो उस बिल को चेक करते हैं और उसमें से जो बिल उनको पास करना होता है, यानी कि जो अमाउंट पूरा पूरा पास करना है या कुछ डिडक्शन करनी होती है, वो फाइनल पे ही डिसाइड होता है। इनिशियल के अंदर अगर कोई डिडक्शन होके आती है तो आप लोगों को घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि फाइनल पे फाइनल अप्रूवल आता है। फाइनल अप्रूवल के अंदर कोई डिडक्शन होके आती है तो वो आप लोगों को पे करनी पड़ सकती है, अगर ऐसा कुछ डिडक्शन होके आई है तो। तो ये तो हो गया cashless क्लेम का प्रोसेस। दूसरा होता है reimbursement क्लेम का प्रोसेस। अगर हम किसी नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल में जाके इलाज कराते हैं तो वहाँ पे हमें पहले दिन से सभी पेमेंट हॉस्पिटल को देनी पड़ेगी, क्योंकि वो good health T P A से जुड़ा हुआ हॉस्पिटल नहीं है। जब हमारा आ, जब हमारा ट्रीटमेंट कंप्लीट हो जाएगा उस नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल के अंदर, तो वहाँ से हमें फाइनल बिल लेना है, डिस्चार्ज समरी लेनी है, मेडिसिन के बिल लेने हैं, लैब टेस्ट के बिल लेने हैं और उन सभी पे साइन स्टैम्प करानी है हॉस्पिटल की। और रिसिप्ट जो है, जो आप लोगों ने पेमेंट की है वो रिसिप्ट भी लेनी है, उस पर भी साइन स्टैम्प करानी है। उन सभी डॉक्यूमेंट्स को लेके जाना है और claim form A, claim form B भरना है और good health T P A के पास भर के उस फॉर्म को और सभी सपोर्टिंग में बिल लगा के भेज देने हैं। वो आपके क्लेम को, आपके बिल को चेक करेंगे। अगर उनको लगता है कि आपके डॉक्यूमेंट्स एकदम कंप्लीट है तो आपके क्लेम को पास करके वो आपके खाते में पैसे ट्रांसफ़र कर देंगे। और अगर उनको लगता है कि आपके डॉक्यूमेंट्स इनकम्प्लीट है या कोई अधूरी जानकारी है तो उसको लेके वो क्वेरी लगाएंगे। उस क्वेरी का आंसर आप लोगों को एक हफ्ते से दस दिन के अंदर करना होगा कि वो दोबारा से आपके क्लेम को रिव्यू करके पास कर दे। तो ये होता है reimbursement क्लेम का प्रोसेस। तो good health T P A के अंदर दो ही क्लेम के प्रोसेस होते हैं, एक तो cashless क्लेम का प्रोसेस होता है, एक reimbursement क्लेम का होता है। दोनों प्रोसेस मैंने आप लोगों को डिटेल में समझा दिए हैं। फिर भी आप लोगों के मन में इस वीडियो को लेके कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के भेजिए, मैं आप लोगों को जवाब दूंगा। इसके अलावा आपके health insurance क्लेम के अंदर कोई क्वेरी है तो वो query letter भी आप मुझसे ज़रूर शेयर कीजिए, उसका जवाब भी आप लोगों को ज़रूर मिलेगा। तो वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो जितने भी good health T P A के जो पॉलिसी होल्डर हैं उन, उन सभी के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उन सभी को ये वीडियो देख के हेल्प मिल सके और वो अपने क्लेम का प्रोसेस जान सके, ताकि उनको फ्यूचर में कभी क्लेम लेते टाइम कोई प्रॉब्लम ना रहे। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।